Shadi Ki Raat Bhagnay Ka Mansoobah Banaya Tha Madiha Rizvi. अदाकारा madiha rizvi ने इंकशाफ किया कि इन्होंने शादी की रात निकाह के बाद फरार होने का मंसूबा बनाया था। madiha rizvi ने 2014 में साथी अदाकार hassan noman के साथ शादी की थी, लेकिन गुज़श्ता बरस दोनों ने राहें भी जुदा कर ली। दोनों के दो बच्चे भी हैं। अदाकारा ने करियर पर बात करते हुए कहा कि इन्होंने जब नौजवानी में ही इमरान अशरफ और हम्माद फारूकी की वालदा का किरदार अदा किया तो इन्हें इस तरह के ही किरदारों की पेशकश होने लगी। इनके मुताबिक आंगन में जायद उमर खातून का किरदार अदा करने के बाद इन्हें डेढ़ साल तक वालदा के किरदारों की पेशकश की जाती रही और वो हर हिदायतकार को काम के लिए मना करती रही। अज़दवाजी जिंदगी पर बात करते हुए madiha rizvi ने एतराफ किया कि शादी से कबल वो और hasan noman 11 साल तक बेहतरीन दोस्त बने रहे और इनके अहले खाना भी एक दूसरे के घर आते जाते थे। अदाकारा के मुताबिक hasan noman ने दोस्ती होने के चंद साल बाद ही इनसे इजहार मोहब्बत करते हुए इन्हें शादी की पेशकश की थी, मगर इन्होंने इनसे रिश्ता इज़दवाज में बंधने से इनकार कर दिया था। इन्होंने बताया कि इन्होंने hasan noman को बताया कि वो उनकी बेहतरीन दोस्त हैं और उनके साथ होते हुए इनके जज्बात उस तरह नहीं होते, इसलिए वो इनसे शादी नहीं कर सकती। madiha rizvi का कहना था कि hasan noman शादी से कबल हर वैलेंटाइन डे पर आकर इन्हें तोहफे देता, इनसे इजहार मोहब्बत करता और फिर शादी की पेशकश करता, मगर वो हर बार इनकार कर देती। उन्होंने बताया कि चूंकि वो hasan noman को अपना दोस्त मानती थी, इसलिए वो उनसे मुतालिक दूसरी तरह की सोच रखती ही नहीं थी। madiha rizvi ने यह भी बताया कि माशरा या लोग गलत कहते हैं कि लड़का कभी लड़की का दोस्त बन ही नहीं सकता, जबकि हकीकत ये है कि दोनों सिर्फ दोस्त भी बन सकते हैं। अदाकारा ने बताया कि कई साल बाद जब इन्हें शादी करने का ख्याल आया तो उनके जहन में सिर्फ hasan noman ही का नाम आया और फिर इन्होंने खुद इन्हें फोन करके शादी करने का कहा। अदाकारा के मुताबिक जब इन्होंने hasan noman को अलसबा फोन करके शादी की पेशकश की तो इन्होंने जवाब दिया कि इन्हें मालूम था कि वो इन्हीं से शादी करेंगी। madiha rizvi ने बताया कि लेकिन जिस रात इनकी शादी हो रही थी इन्हें इस वक्त भी ऐसा महसूस हो रहा था कि शायद वो कुछ गलत कर रही हैं, इसलिए इन्होंने निकाह के बाद वहां से फरार होने का मंसूबा बनाया था। इनके मुताबिक इन्होंने सहेलियों के कमरे के बाहर खिड़की के बराबर में सीढ़ी लगाने की हिदायत तक कर दी थी, मगर फिर अचानक इनके कमरे में hasan noman आ गए और इनके फरार होने का मंसूबा भी मुलतवी हो गया।